पुलिस के द्वारा चोड़ा गया है वही मामले में मदन महल भाना प्रवारी नीरज बर्वा ने बताया कि मुकवीर से बहुत समय से सूचना मिल रही थी कि दकिंग्स लेंडिंग कैफे जोकी मदन महल की लिंक रोड में संचावित किया रहा है उसमें एनैतिक गतिवीदिया संचावित की जा रही है जिस पर महिला पुलिस की टीम को साथ में लेते हुए कारवाई की गई जिस पर आपतिजनक हालात में बहुत से नावाले क्यूवक कि युक्तियां मौके पर कैफे में मिले हैं जिने परिजनों को संधाइज देते हुए मदन महल पुलिस के द्वारा छोड़ा गया है वहीं कैफे संचालक द्वारा लगतार एनैतिक वदीवीदियो पर कारे किया जा रहा है जिस पर नगर निगम से संपर्क बनाते हुए कै पर जने अंदर प्रेडा करके जो दुखान हैं उनके मालिक हैं आर्चाव जैन उनका ये कंग्स केफ है जहां पर जनम दर के अनाम पर फूहरता ये लगता रिपोड में लई थी तो आज हम पहुंचे तो हमने दिखा कि आठ लड़के और उनके संक्लाब पांचे लड़किया सबके सब नावालिक और सबके सब कि अनके सब्सक्राइब करते हैं और उसका हमारे थाने में कोई अपराती रिपोर्ट आती है कि सब्सक्राइब कर दिया गया है और उनके माता पिता बेधा को भी वखा गया है और आपकी माधा-पिता जोड़को शेहर के हैं उनको संदिस देना चाहूंगा कि आपकी दिखर बच्ची 16 साल से 18 साल के भी है और जब भी कोलती हैं हम कैफे में जन्व दिन में जा रहे है तो आप उसको बड़े के स्पोर तक छोड़ के आई ताकि आप स्वेम आश्वास हो जाएं कि वह कहां जा रहे हैं क्योंकि छोड़े बच्चे हैं इनको अकल नहीं कि क्या नेतिक और क्या नेतिक है एक 14-16 साल और 15 साल की बच्ची को कोई भी आदमी इस तरीके से अनेतिक करते में अधकेल के फिर बाद में उसका जीवन पूरा भाविस चौपड कर सकता है कि आज अधिकर हमारी पुलिस कि आज अधिकर हमारी पुलिस मौके पर नहीं पहुंसती तो निश्ची तौर पर कोई गंबिर घटना गड़ित होती है क्याफे मालक पर कोई कारवाई हो जाए कि आप देखेंगे लिंग रोड पे सेकंड फ्लोर पर और वहां के आसपास के लोगो बहुत परशाण है कि यहां कभी लड़किया आ जाती है और शराप पीके गदर करती है अब चुकि लड़किया है तो इसली थोला सा हम भी शचक बात करवाई तो आज महिला स्टाप को लेके गए थे और महला बहुत ही आप आती है चुक्तर चुक्तर फंदर साल की लड़किया शराब पी रही है कि हुक्का पी रही है इस तरह की अन्यत्यक्तिवीदियों में लिपती है हां इनका कैफे सील किया जाए आप चुकि मौके पिते नहीं और अभी चुकि बच्चियां बहुत छोटी थी और जो हमारा जो बच्चों के लिए जो कानुन में रहा सा जो धिलाई है कि उनका नाम भी गोपनी रखा जाए और उनके कला ज्यादा कोर से अक्शन में लिए तो उसको करती है उनके माता पिता के हैंड़ोवर करें